हेलो दोस्तों स्वागर थे हाफ सब का मेरी यूटीब चैनल नेरेटर लड़का में आज हम लोग देखने वाले हैं एक फ्रेंच कॉमेडी फिल्म जिसका नाम है सिरियल टीचर्स इस यूटी में स्पॉलर्स होने वाले हैं तो कुरुपे अपने इस पर आगे देखिये अपने कॉलेज लाफ के परमें सुचते ही वो सारे स्टूदेंट अपने कॉलेज लाफ को लेकर एकसाइटेड होते हैं और उसी दोरान जोल्स फरी हाई स्कॉल में स्कॉल की आला तो इससे काफी होटी है जहां न्यूज में उ स्कूल को जहां बस 12% स्टूडेंट पास हुएं तो अकैडमी इस्पेक्टर, डेपोर्टे इस्पेक्टर और उस हाई स्कूल का प्रिंसिपल तीनों ही मिटिंग में होते हैं जहां वो बच्चों की घटे पर्फूमेंस के बारें बाते कर रहें उन्होंने शहर के बेस्ट टीचर स्कूई उसकिया साथी स्कूल के बच्चे भी उतने बेवकॉफ नहीं है तो आखिर ऐसी क्या परिशानी है जिस वज़े से बच्चे फैल हो रहे हैं जिसे पहले किसी भी स्कूल ने इस्तवाल नहीं किया तो आगे वो दुनिया के सबसे घटिया टीचर को अपने स्कूल में लोकरे देना चाहते हैं क्योंकि शहर के सबसे बेस्ट टीचर उनके स्टोड़न्स को पास ने करवा सके तो उने उम्मीद है कि शहर के घटिया टीचर उनके स्टोड़न्स को पास करवा देंगे जिसके बाद हम दुनिया के सबसे वाहिया टीचर को वो स्कूल के तरफ बढ़ती हुए देखते हैं जिसमें घटिया इंग्लिस टीचर है जिसका नाम ग्लैडेस है वो पढ़ने में बहतर है पर बेको बच्चे को कड़ी सजा देती है और दुसरा एक लेजी मैंस टीचर है जिसका नाम कोपेरियो है वो इतना आलसी है कि जब वो फिशिंग करने जाता है तो वो मचले को नहीं पगड़ता बलकि मचले उसे पगड़ लेती है स्पोर्ट्स टीचर एरिक हरी भाई चीज को उठाता है और उसे फ्रेजबे के तरह इस्तमाल करता है चौदा केमेस्टर टीचर एलबर्ट है उसके एक्सपिरिमेंट्स जिंदेगी के लिए खतर है और वैसे ही उसके क्लासेज भी है और आगे फिलोसिफिट टीचर मौरिस जो उनसे कविता में बात करता है और आगे अमीना जो की एक फ्रेंच टीचर है अमीना उन सब में ही खुब सुरत है और स्कुल के बच्चे उसकी ड्रेसिंग स्टाइल को पसंद करते है और आगे हिश्टि टीचर पॉलो चान जो की शर्मिला है और हमेशा हाग लगा देता है कहीं पर भी जाने पर तो जैसे ही वो सारे टीचर स्कुल में आते है सारे स्टूरेंट की नजर उनी पर होती है जहां ग्लाड़ेस अपना पहला क्लास लेती है जहां वो स्टूरेंट्स पर चौक का इस्तमल करके वार करती है और उसे बच्चों को बारेशान करना अच्छा लगता है सभी स्टूरेंट्स में से एक लड़की का नाम Nectarin है जो कि टीचर उसकी चंप्ची है क्योंकि बढ़ाई करती है और उसे पिछले साल काफी अच्छे ग्रेड्स मिले थे जिसे वो बार बार याद दिलाती है फिर आगे हम क्लास के सबसे लेजी स्टोएंट को देखते हैं जिसका नाम बुलियार्ड है क्लास के अंदर आती है वो ग्लाडिस को शिकर बन जाता है ग्लाडिस के बड़ताओ से पूरा क्लास हैरान हो जाता है अगला क्लास को टेरोगा था जो आलसी होने के वज़े से क्लास में 20 मिनट बाद आता है और वो जादा के 10 मिनट लेता है अपना नाम लिखने के लिए जसके बाद वो ग्लास के बाद जाकर सिकरेट को फुकता है जब तक के बेल नहीं बचाते है इस्टर टीचर पोले चान गलती से दूसरे ग्लास में चले जाते है जहां जयर्मन टीचर पढ़ा लिए उन्हें लगता है कि जयर्मन टीचर एक्स्रोडेंट है तो वो उसे बैटने के लिए कहते है कुछ दिर तक कांजों के साथ खेलने के बाद वो नेपलेन के बारें पढ़ाते है और आगे उन्हें परदा चलता है कि वो गलत क्लास में आ चुके है तो वो उनसे माफिब मांग कर वहाँ से चले जाते हैं लाइजब्रेक के दोरान पॉलेटरान और जैन्मन टीचर एक दुसरे के और देख रहे होते हैं जिन क्लास के दोरान टीचर सारे बच्चों को जाड़पा चड़ने के लिए कहते हैं बिना बच्चों की सुरक्षा की चिंता करते हुए जहां वो उनस सभी से कहते हैं कि मैं तुम्हें जिन्देगी कैसे जीना सिखा रहा हूँ जिसके बाद सभी स्टूरेंट की फेडरेट टीचर मिस अमिना महा आ जाती है क्लास के लड़के उसे देखते वाक्त पलक भी नहीं जफकाते हैं जिसके कुछ दिर बाद वो सभी बेहुश होके अपने बैंच से नेचे गिर जाते हैं बो यार्ड लेड आने के बाउचूत वो भी हमिना को देखकर हैरान हो जाता है फिलोसफी क्लास के दौरान टूचर एक स्टूरेंट की सिर पे अपना जैकेट रख देते हैं और आगे उन्हें समझाते हैं कि कैसे एक हैंगर पर पेड़ेट तब बात नहीं कर सकता सबसे आखिर में केमिस्टर क्लास के दौरान एलबर्ट कुछ केमिकल्स को मिक्स कर देता है पर उसके एक छोटे से गलती के वज़े से फूरा क्लास जग से भर जाता है स्कूल के अंत हो जाने के बाद पोलेटरॉन फ्रेंच टीचर के पास जाता है जहां वो उनसे अपने की होई कलती के वबारे में माफि मांगता है और आगे उन्हें हग करते हुए सारी कहता है तो स्कूल का पूरा हफ्ता टेचाइस मिलके स्टूरेंट्स के ख़ब बजाते हैं जहां इसकूल के सबी स्टूरेंट्स उन्हें जेल रहे हैं पर हफ्ता ख़ब हो जाने के बाद सबी स्टूरेंट्स के पेरेंट्स प्रिंसेपल के पास आके कंप्लेंट करते हैं जैसे कि केमिस्टर टीचर का एक बच्चे के बैप को जला देना और फिजिकल एजुकेशन के दोरा बच्चों की हड्डेयों का तोटना जन बात को सुनने के बाद प्रिंसेपल के रोंग्टे खड़े हो जाती है तो वो डेपोटी के लेक्टर को कॉल लगाता जैसने प्रिंसेपल को ये आइडिया दिया था घट्या टीचर के बारे में और आगे जब वो प्रिंसेपल को कहता है कि तुम्हें ये बात को समालने पड़ीगी तो principal को deputy पर शक होता है तो फिर अगले दिन से ही principal सभी बातों को अपने हाथों में लेते हुए teachers को अपने काबू में करना शुरू कर देता है जहां सबसे पहले वो chalk को फेवे कॉल से table में चिपका देता है ताकि में इस Gladys chalk का इस्तिमाल करके student को ना मारे और आगे जब वो duster का इस्तिमाल करती है तो duster को रस्ती से जोड़ जाने के हुज़े से duster वापस आकर उसी के मूँ में लग जाता है और आगे डेसेटरों के class में जब वो picnic chair को लाके उस पर बैटने वाला होता है तो एक short circuit की वज़े से वहाँ explosion हो जाता है जिस वज़े से वो अपनी कुर्सी से उचल जाता है और आगे जिए वो class को ख़तम करने वाला होता है तो principal उसे जोड़ के आता है कि मैं घड़ी हूँ और आगे उसे डराता है Polatron की एक ही कमज़र है कि वो Napoleon के बारे में बार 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 बात करता है तो principal एक presentation का इस्तमाल करके बार बार उसे याद दिलाता है कि उसे क्या पढ़ाना है Chemistry rate के दोराँ principal वाटर को छोड़के सारे chemical को lock कर देते है जिस वज़े से explosion नहीं होता और आगे Ambina पुरे कबड़े पहन कर रहा है इस वज़े से वो कमड़े के hitter को तोड़ देता है और उसी दोराँ Polatron पुरा मेनद कर रहा ताकि वो German teacher को impress कर सके तो आगे वो बाकि टीचर से मज़त मंगता है जो उसे कहते हैं कि तुम्हें सकती से बात करना पड़ेगा जब कभी वो तुम्हारे पास होती है Polatron इन बातों को serious तर ले रहता है और आगे जब वो उसके सामने आती है तो Polatron एक bad boy के तरह behave करता है तो वो shirtless होकर German teacher से date के लिए पूशता है पर उसे पता चल जाता है कि वो कुछ गलग कर रहा है जब वो उसे मना कर देती है और अगेर कार टर्मिनल एक्जाम खतम हो जाता है जहां सभी teachers नेराश हैं क्योंकि वो वो सब नहीं कर पार है जो हमेशा करते हैं तो जब deputy inspector वहां inspection के लिए आता है तो क्योंकि अब वो जो चाहिए वो कर सकते हैं तो हमें काफी आजीब चीज़ दिखने के लिए मिलती है जहां पॉलेट रॉन, नेपलियन के तरह costume पहन कर और एक character में घुश चुक है आल से कटेर हो, सोते हुए होने पढ़ाता है मिस Glatz के class में जब बुई और एक लड़की की चोटी खिसता है तो मिस Glatz उस लड़की के बाले काट दे दी है और क्योंकि टीचर इसको ये power है कि वो कुछ भी कर सकते हैं तो principal बच्चे को नहीं बचा पाता सबसे ज़दा फायोत है इस बात का chemistry teacher उठाता है जिसके किये हुए experiments students के लिए जान लेवा होते है जहां हरे class में कोईनों की तबाही ज़रूर मुझती है और आगे philosophy teacher अपनी सबी students को ground में नंगा घुमने के लिए गाता है ताकि वो उन्हें प्रकृती के बारे में समझा सके ये सबी teachers को जैल जाना चाहिए स्कूल में रहने वाले पड़ोसी teachers के बारे में सुन चुके है उन्हें एक खुपसरो teacher के बारे में बता है उन्हें chemistry के धमाके के बारे में बता है और एक class के बारे में जहां students नंगे गुमते है तो फिर कुछ दिन बात school के आसपास रहने वाले लोग छुकते हुए school के सारे classes join कर लेते हैं जहां attendance अब 120% तब पहुच चुका है और अब school club बन चुका है जहां teachers teacher नहीं बलकि celebrity बन चुके है वही पोलर ट्रान अबे भी German teacher को impress करने ही खोशिश कर रहा और आगे वो सफेद घड़े में सवार होते हैं खुद को prince बताता है उसका plan failure हो जाता है जब उसका सफेद घड़ा उसे छोड़के वापस भागता है और आगे जब final exam नजदिक होती है तो school में आने वाले extra student को अंदर नहीं आने दिया जाता है पर इसके बावचुद वो school के बार से exam देने के लिए तैयर हो जाते है और आगे जब analysis में उन्हें पता चलता है कि उनके पास होने का percentage 12% से घड़कर 3% हो चुका है teacher इस बात पर यकिन नहीं करना चाते और principal को भी यकिन नहीं होता कि कैसे 12% से घड़के 3% गिर चुका है तो वो सीधा जाकर deputy officer से मिलता है और आगे principal को पता चलता है कि ये सब deputy officer की चाल थी वो चाता था कि school के पास होने के percentage और भी ज़्यादा गिरे ताकि school के academic officer को निकाल कर उसे उसकी नौकरी मिल जाए उसे पता था कि नए teacher इन बच्चे को पास नहीं करा सकते और इसी वज़े से उसने उन्हें नौकरी पर रखा पॉलेटरॉन इस बात को सुन लेता है और आगे staff room में जाके वो सब्य teachers को इस बारे में बता देता है इस बात को जान लेने के बाद कि वो फ्रांसिस के घटिया teachers है वो इस बहुत से नाराज हो जाते है और सावित करना चाहते हैं कि वो भी अच्छा teachers है पॉलेटरॉन को एक आइडिया आता है कि क्योंने हम question paper को चरा ले तब आके teachers आकर एक plan बनना शुरू कर देते हैं और वो इस बाद के लिए पितायर होते हैं जहां वो गुली से बचने के भी practice करते हैं और आखिर कार चरी का देना जाते हैं जहां वो ministry के बाहर एक group जो कि protest कर रहे हैं उन्हें जान कर लेते हैं जब police protest करने वालों की ओड़ रही होती है तो में इस Gladys जमिन पे लेड़ जाती है जिस वज़े से किसी का वे ध्यान उन पर नहीं होता और जब Gladys और कटेरो बाहर इंतजार कर रहे हैं बाकि teachers ministry के अंदर जाते हैं अब इने अपनी खुपसाज़ती का इस्तमाल करके guards का ध्यान बटाती हैं तक कि group के teacher अंदर चले जाएं पर safe room के अंदर जाने के बाद उन्हें पदा चलता है कि locker का एक 6 number का digit code है और तवे cutter हो वहाँ आ जाता है और आगे उनसे कहता है कि locker का code वही होगा जैसे minister election जिता था जो बात सही निकलती है फिल्म के आखरी sim में students को एक आखरे trial पर एक्षा देनी होगी जहां class के sabre teacher उनसे कहते हैं कि यह questions important questions है और test की शुरुआत करते हैं जहां एक student को पदा चल जाता है कि उन्होंने exam paper को चुराया है पर बच्चे वे students को इस बात से कोई परशानी नहीं होती पाइनल exam के दौरान sabre teachers हार मान चुके हैं जहां बोलेटरोन प्रिंसिपल को जाके resignation letter दे दाता है इस बात को जानते हुए कि उसने जो कुछ भी किया उससे students को कुछ भी मदद नहीं हो रही है और जब वो वहाँ से जा रहा होता है German teacher उसे रोपते हुए कहती है और आगे उन्हें दो हफ़ते तक लगाता और पढ़ाई करने ले मोटिवेट करता है जिसके अगले दिन सही philosopher teacher उन्हें पढ़ाने से पहले दारूप विता ताकि students को उसकी बाते समझ में आए Gladys अपने बच्चों को helmet पनाती है ताकि उन्हें चोटना लगे जब उन्हें मारेगी और sports teacher उनको जरुवत से ज़्यादा exercise कराता है तीन हफ़ते बाद test के results आते हैं जहां सभी को हरनी होती है student के pass होने के वज़े से पर क्योंकि pass percentage क्योंकि pass होने का percentage बस 49% तब पहुचा मतलब कि सब टीचर्स के मेनत बिकार होगी और school अगले साह से बंद कर दिया जागा जिस बाद से खुश होते हुए deputy inspector अपने boss के आगे दारू के ता जहां वो अपने boss का बताता कि यह सब उसी के चाल दी लेकिन तब ही principal को एक letter मिलता जिससे सब भी चीज़े बदल जाती है क्योंकि boy yard कई बर fellow चुक है तो उसे school से निकल दिया जा रहा है और एक बच्चे के school से निकल जाने के वज़े से school का passing percentage 50% हो जाता है तो वो सब भी खशी मनाते हुए boy yard को एक prince की तरह महसूस करवाते है जिसके बाद डेल के हिसाब से सब भी टीचर अपने 1% दिता school में अपना transfer करवा सकते है पर वो सब भी ये तैक करते है कि वो इसी high school में रहेंगे ताकि वो उन बच्चे को pass करवा सके जो भी pass नहीं हुए है वही दूसरी दरफ deputy officer एक board में बैठा है जहां उसे crocodiles आकर खेर लेते है deputy के transfer एक गाओं में हो चुका है फिल्म के आप में हम जर्मन टीचर पोलेटरान को किस करते भी देखती है जिसके बाद उसे भी एक grow photo लेते है और यहीं पर फिल्म का अंत हो जाता है